Sari cutting blouse. Sari blouse के लिए शरीर की नापें। Saree Blouse साड़ी के साथ पहना जाने वाला ऊपरी वस्त्र होता है। उपयोग किए गए कपड़े के प्रकार और पहनने की स्टाइल के आधार पर ब्लाउज के साथ साड़ी काम पर जाने की पोशाक या सुंदर औपचारिक गाउन के रूप में पहनी जा सकती है। साड़ी अपने आप में ही कपड़ों की सबसे पुरानी पहनी जाने वाली सामग्रियों में से एक है, जो अभी भी प्रयोग में है। उद्देश्य, इस पाठ के अंत में आप saree Blouse के विभिन्न हिस्से समझा पाएँगे। Saree Blouse बनाने के लिए आवश्यक शरीर के नाप की पहचान कर पाएँगे। सामने के टुकड़े, गले आदि की कटाई की विभिन्न शैलियों के आधार पर saree Blouse की विभिन्न किस्में हैं। साड़ी कटिंग ब्लाउज की सामने के टुकड़े में अलग कटाई होती है, जो साधारण saree Blouse में नहीं होता, हालाँकि दोनों के लिए आवश्यक नाप एक ही रहती है। साड़ी कटिंग ब्लाउज के विभिन्न भाग, पीछे का टुकड़ा, प्लेकेट के साथ सामने के दो टुकड़े और हुक क्लोजर, कमर पट्टी, गला और बाह है। Saree Blouse तंग फिटिंग आने वाला कपड़ा होता है, इसलिए हमें शरीर के हर एक अंग की सटीक नाप लेने की जरूरत होती है। Saree Blouse बनाने के लिए आवश्यक शरीर की नापें हैं। पीछे की लंबाई यहाँ हमें यह 9 इंच के रूप में मिलती है। सामने की लंबाई यहाँ हमें यह 6 इंच के रूप में मिलती है। कमर की लंबाई यहाँ हमें यह 15 इंच के रूप में मिलती है। सीने का घेरा हमारे मामले में यह 35 इंच है। छाती के नीचे का घेरा यहाँ हमें यह 28 इंच के रूप में मिलता है। कंधे की चौड़ाई यहाँ हमें यह 14.5 इंच के रूप में मिलती है। बाह की लंबाई हमारे मामले में यह 15 इंच है। बाह की चारों ओर की गोलाई यहाँ हमें यह 10 इंच के रूप में मिलती है। इस पाठ में हमने saree Blouse बनाने के लिए ली जाने वाली शरीर की विभिन्न नापों के बारे में जाना। इससे पहले कि हम समाप्त करें, चलिए हम प्रमुख मुद्दों पर एक नज़र डालते हैं। Saree Blouse साड़ी के साथ पहना जाने वाला ऊपरी वस्त्र होता है। साड़ी कटिंग ब्लाउज के विभिन्न भाग, पीछे का टुकड़ा, प्लेकेट के साथ सामने के दो टुकड़े और हुक क्लोजर, कमर पट्टी, गला और बाह है। Saree Blouse बनाने के लिए आवश्यक शरीर की नापें हैं। पीछे की लंबाई, सामने की लंबाई, कमर की लंबाई, सीने का घेरा, छाती के नीचे का घेरा, कंधे की चौड़ाई, बाह की लंबाई, बाह की चारों ओर की गोलाई। इसके साथ हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं।